अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सभी लोगों को खुश व आबाद हंसता मुस्कुराता रखे। शुरू करते हैं अल्लाह ताला के नाम से जो दोनों जहानों का परवरदिगार है। आज हम आपको बहुत ही झटपट इंस्टेंट मिर्च और lemukaachaar बनाना बताएंगे। बहुत ही टेस्टी अचार बनाएंगे, बहुत ही जल्दी से झटपट से 10 मिनट में बनके अचार तैयार हो जाएगा और सालों साल नहीं ख़राब होने वाला है ये अचार। देखिए आज हम अपनी गार्डन से फ्रेश फ्रेश मिर्चियों को तोड़ने आए हैं और बहुत ही ज़बरदस्त लेमू हमारे गार्डन में तैयार हुआ है, तो हमने सोचा क्यों ना इसका अचार बनाया जाए। बहुत ज़्यादा फल तो नहीं लगे हैं, फल तो बहुत ही कम लगा है, लेकिन जो भी लगा है माशाल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त लगा है। बच्चे यहाँ पे पतंग वगैरह उड़ाते हैं तो उसकी वजह से काफ़ी हद तक नुकसान भी पहुँचा देते हैं, बहुत ही तोड़ देते हैं। देखिए हमने मिर्चियों को तोड़ लिया है, बस फूल और छोटी छोटी मिर्चियों को हमने छोड़ दिया है। तो चलिए फटाफट से अपना अचार भी बना लेते हैं। यहाँ पे देखिए हमने 250 ग्राम मिर्चियाँ ली हुई हैं और लहसुन हमने लिया है 150 ग्राम, जिसको कि हमने छील के साफ़ करके रख लिया है, सुखा के अच्छे से कपड़े से पोंछ लिया है। यहाँ पे हमने देखिए राई ली हुई है, इसे हम लोग के यहाँ पहाड़ी राई बोलते हैं, बारीक वाली राई है। धनिया एक चम्मच हमने ली है और यहाँ पे देखिए थोड़ी सी हमने अजवाइन ली है, एक चुटकी, यानी एक चौथाई चाय का चम्मच हमने अजवाइन ली है और एक छोटा सा टुकड़ा हमने अदरक का यहाँ पे लिया है। हल्दी नमक हमने एक एक चम्मच लिया है और यहाँ पे हमने आधे आधे चम्मच कलौंजी और मेथी दाना लिया है। एक चम्मच भर के हमने यहाँ पे सौंफ का इस्तेमाल किया है और दो चम्मच हमने यहाँ पे पीली वाली सरसों का इस्तेमाल किया है। थोड़ी सी हींग हम लेंगे। मिर्चियों को हमने धुल के बहुत ही अच्छे से इसको साफ़ कर लिया है, डंडियाँ हमने नहीं अलग की हैं। कपड़े से भी इसको पोंछ लिया है, बहुत ही अच्छे से इसको सुखा लिया है, पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। और इसी तरीके से देखिए हमने बिल्कुल लहसुन को भी पोंछ के एकदम साफ़ करके इसको ले लिया है, बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं है, पानी की कोई गुंजाइश नहीं रहती है अचार में। जब भी अचार बनाना हो तो खुश्की का बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना होता है, जिसकी वजह से हमारा अचार ख़राब नहीं होता है और सालों साल चलता है। यहाँ पे 200 ग्राम हमने तेल को गर्म करके ठंडा होने के लिए रख दिया है। देखिए हमने काफ़ी पहले इसको गर्म करके ठंडा होने के लिए रख दिया था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक कढ़ाई हमने ली है और आंच को बहुत ही धीरा करके हमने इसको रख दिया है। इसमें हम कलौंजी दाना, मेथी और यहाँ पे हमने साबुत धनिया जो लिया था उसे हल्की आंच पे रोस्ट कर रहे हैं। थोड़ी देर रोस्ट करने के बाद इसमें हम तीन तीखी वाली लाल मिर्च को शामिल कर रहे हैं। अगर तीखी वाली ना हो तो आप चार से पाँच भी शामिल कर सकते हैं। थोड़ा सा रोस्ट करने के बाद इसमें अजवाइन, पहाड़ी राई, सौंफ, जो बके बचे हुए मसाले थे हमने उसको भी शामिल कर दिया है। सिर्फ पीली वाली राई हमने नहीं शामिल की है, उसको हम कच्चा इस्तेमाल करेंगे। हल्की हल्की आंच पे देखिए हमने रोस्ट किया है, कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं किया है, काफ़ी अच्छी सी खुशबू आने लगी है। तो आँच को हम बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो देखिए यहाँ पे हमने तेल लिया है। जो तेल हमने गरम करके लिया था उसमें हमने थोड़ी सी हींग डाली है और हल्दी नमक को शामिल कर दिया। तेल में अब हम अपने सभी मसालों को शामिल करते जाएंगे। उसके बाद हम अपनी मिर्चियों को कट करके इसमें शामिल करेंगे। देखिए पीली वाली राई को जो हमने लिया था इसे पीस के हम इसमें शामिल कर रहे हैं। थोड़ी सी हमने बचाई है, अगर लगेगा तो हम डाल देंगे। और यहाँ पे हमने ली हुई है एक प्याली भर के आम की खटाई। आम के दिनों में आम को छील के इसे सुखा लेते हैं हम लोग, मोटा मोटा दरदरा सा कूटते हैं और उसमें नमक, लहसुन, मिर्च वगैरह मिला के इसकी खटाई बनाते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त बनती है। अगर आपके पास हो तो इसे ज़रूर शामिल करें और ना हो तो इस तरीके से एक प्याले भर के आमचूर पाउडर शामिल कर दें, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और इसमें हम शामिल करेंगे दो लेमू का रस। काफ़ी रसीला सा हमारा लेमू है इसलिए हम दो शामिल कर रहे हैं। अगर आप बाज़ार वाला छोटा वाला यूज़ कर रहे हैं तो तीन से चार लेमू का रस शामिल कर दें। और देखिए जो मसाले हमने पीस के रखे थे ठंडा करके हम इसे दरदरा सा कूट के इसमें डाल देंगे। दरदरा सा पीसेंगे, बहुत ही बारीक हमने नहीं करना है। और इसी मिक्सी में देखिए हमने दरदरा सा फिर लहसुन को भी बना के इसमें डाल दिया है। सभी मसालों को हम तेल में शामिल करते जा रहे हैं। सभी मसाले हम तैयार करने के बाद फिर लेमू मिर्ची भी कट करके इसमें शामिल करेंगे। देखिए सभी मसाले हमने शामिल कर दिए, अच्छे से इसे मिक्स कर देते हैं और इसमें लेमू भी कट करके शामिल कर देते हैं और मिर्ची भी कट करके शामिल कर देते हैं। देखिए काफ़ी अच्छा रसीला सा हमारा लेमू है इसलिए हम इसको छोटे छोटे पीस में कट कर रहे हैं। थोड़ा कच्चा है तो क्या हुआ, अचार में अच्छा ही लगेगा। मिर्चियों की डंडियों को हमने इसलिए नहीं तोड़ा है क्योंकि इसको हम जब काटेंगे तो आखिर में हम मिर्ची की डंडी को पकड़ के काटेंगे तो हाथ में जलन नहीं होती है। अगर आप इस तरीके से काटें तो डंडियों को बाद में रिमूव करें। देखिए इस तरीके से आखिर में जो डंडियाँ बची हैं हम इसको कट करके डंडियों को अलग कर देंगे। डंडियाँ बिल्कुल भी इसमें नहीं डालेंगे वरना उससे अचार ख़राब हो जाता है। थोड़ा सा नमक और शामिल कर देंगे क्योंकि अचार में नमक थोड़ा ज़्यादा ही लगता है। हमें मिर्ची और नींबू थोड़ा सा कम लग रहा है तो एक काफ़ी बड़े साइज़ का नींबू हमने लिया है और थोड़ी सी मिर्च और ऐड करेंगे, यानी जितना मसाला हमने आपको दिखाया है उतने मसाले में हम साढ़े तीन सौ ग्राम मिर्च शामिल करेंगे। और अगर आप छोटा बाज़ार वाला नींबू ले रहे हैं तो चार नींबू शामिल कर दें। हमारा नींबू की साइज़ काफ़ी बड़ा है तो इसलिए हमने यहाँ पे तीन ही नींबू शामिल किया है। माशाल्लाह से देखिए एक नींबू को हमने कट किया है तो इतना तैयार हुआ है। और मिर्चियों को भी हम कट करके इसमें शामिल कर देंगे। साढ़े तीन सौ ग्राम हमने इसमें मिर्च डाली है जितना मसाला हमने आपको बताया था। तो चलिए फटाफट से शामिल करके हम इसको धूप में रखते हैं पूरा दिन। एक दिन आज काफ़ी तेज़ धूप है तो हम इसको धूप दिखाएंगे। धूप दिखा के हम इसको फिर इस्तेमाल करेंगे। देखिए कितना मसालेदार, कितना टेस्टी, काफ़ी चटपटा सा हमने आपको अचार बना के बताया है। बहुत ही टेस्टी बना है। हमने इसको धूप दिखा लिया है, बहुत ही अच्छे से तैयार हो चुका हमारा अचार। तो इस तरीके से देखिए हम इसको एक जार में रख रहे हैं ताकि हम इसको टेबल पे रख सकें।
पानी बिल्कुल भी नहीं लगना चाहिए जार में। हमने जार को और शीशी को, दोनों चीज़ों को हमने अच्छे से सुखा लिया है। धूप में हमने रख के इसको सुखा लिया है। देखिए इस तरीके से हमने रख दिया है। दो महीने तक तो ये अचार कहीं भी नहीं जाने वाला है, बिल्कुल भी नहीं ख़राब होगा। आप इतने ही तेल के साथ इसको इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अगर आपको साल भर रखना है तो थोड़ा सा तेल गरम करके उसे ठंडा करके ऊपर से डाल देंगे तो इंशाल्लाह साल क्या दो चार साल भी आपका अचार नहीं ख़राब होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो Easy Recipe By Shabina को सब्सक्राइब करके शुक्रिया का मौका ज़रूर दें। जज़ाकल्लाह। अल्लाह रब्बुल आलमीन आप लोगों को दोनों जहाँ की खुशियाँ नसीब फरमाए, आप लोगों की ज़िंदगियों में रिज़्क में बरकत अता फरमाए, हमें भी दुआओं में याद रखें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही किसी टेस्टी रेसिपी के साथ इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।